बहुत सारी बच्चों को काफी प्रोब्लम आती है अक्षार लिखने में और हमने सोचा कि चलो आपको एलिए एक वीडियो बनाते हैं अक्षार लिखन पे ये वीडियो तीन-चार पार्ट्स में होगी जैसे A, B, C, D, E, E, F, G, H, I, J, K के ऐसे अलग-अलग पार्ट्स में बनाएगे ताकि आप अक्षार जो आपना इंग्लिश अल्फबेट्स है वो अरां से लिख पाएं क्यूंके इनके बेनिफिट्स बहुत है आप कहीं पे भी अपना नाम अपने चाहे गाड़ी का नंबर हो मोटर सेकल का नंबर हो खुद ड शुरू करते हैं और बनाते हैं चलो बचो सबसे पहले हमारे पास स्केल और स्केच्च वुक होनी चाहिए ताकि हम लोग अच्छे तरीके से काम कर सकें और अपनी फाइल के तीन साइड एक-एक सेंटीमेटर का हाशी अलगाएंगे और एक तरफ दो सेंटीमेटर का हाशी लगा लेंगे जो जिस तरफ बाइंडिंग होती है उस तरफ दो का लगा लेंगे बाकी तीनों साइड एक-एक सेंटीमेटर का हाशी अलगाएंगे अभी नीचे भी लगा लेंगे यह हमारा जो हाशी अलग गया है जो हम लोग अलफबेट्स लिखेंगे वह लिखेंगे बच्छों हम लोग ग्राफ में ग्राफ में लिखेंगे ग्राफ में सबसे पहले तो उपर अपने लेफ्ट एंड साइड एक-एक सेंटीमेटर के हम लोग निशान लगाएंगे पांच सेंटीमेटर तक क्योंकि पांच भाई तीन में बनाना हमने क्योंकि शीट बढ़ी होती है इसलिए सेंटर में और लेफ्ट है साइड और राइट साइड तीनों साइड पे हम लोग निशान लगा लेंगे सबसे पहले इन निशान को मैं पैन से दार कर देता हूं ताकि आपको दिखता रहें अब देख सकते हैं पांच सेंटिमेटर और अभी हम लोग इनको एक दूसरे के साथ मिला करके बढ़ा देंगे लेट मीर खाएं लगा देंगे चल अभी हम लोग खडमी रेखाएं लगाएंगे वह भी हम लोग एक एक सेंटिमेटर की ही लगाएंगे तो तीन चार पांच ऐसे करके अगे जाएंगे और निशान लगाते जाएंगे और उपर भी लगाएंगे नीच्छे भी लगा लेंगे एक एक सेंटिमेटर की निशान लगाने है अब इन आइनों को हम लोग मिला लेंगे खडमी लिखाओं को यह जो हमारा हाशिया यान के ग्राफ लग गया है पांच वही तीन में बनाएंगे तीन आगे पांच लीचे सबसे पहले दो वाला जो खाना है उसको हम लोग डार्क करेंगे स्केट से कर दिते हैं पर पांच और पांच के बगर में एक छोड़ दी दूसरा है जो पिरची रखाय मिला देंगे अभी जो बीच में ट्रंडी लगी होती हो लगा देंगे यह बच्छों हमारा एबन के दिया रहा है अब भी बनाएंगे एक सेंटीमेटर छोड़ देंगे भी बनाएंगे तो दो सेंटीमेटर बढ़ा देंगे और तीसरे को बीच में से खाट देंगे उपर सेंटर निकालने के लिए दोनों को कट कर देंगे अभी मिला देंगे इनको पर भी लगा देंगे एक लाइन अभी इनके बीच में लाइने लगा देंगे यह हमारा बन गया भी अभी बनाएंगे सी एक सेंटीमेटर छोड़ देंगे दो तीन चार पांच सी के चारो को लें काट देंगे सेंटर में लाज लेंगे अभी जो इसका मूंग खोलना है वो डेट सेंडीमेटर तक का खोल देना है दो हो गया है कि आधा उपर आधा ही नीचे खोल देंगे यह दो सेंटीमेटर खोल जाएगा बीच में से उपर की तरफ टेड़ बीच में से नीचे की तरफ टेड़ दो होजे गई अभी डी बनाएंगे एक सेंटीमेटर बीच में शोड़ देंगे राइट हैंड साइड के ऊपर नीचे के कौनों को काट देंगे लेट साइड का कोई कौना नहीं काटेंगे पर नीचे की इरखाओं को भी जोड़ देंगे यह हो गया हमारा D, अभी बनाएंगे E, एक सेंटीमेटर छोड़ देंगे तीन लेट में रखाएं होती है, दो बड़ी उपर नीचे की और बीच वाली छोटी होती है मिला देंगे, अभी जो हमारा एक सेंटीमेटर है, लेट एंड साइट का उसको भी ड्रॉख कर देंगे बच्छाब देख सकते हैं, हमारा E, B बन कर तयार है, A, B, C, D, E, यह अक्षर हमारे बन कर तयार है जबड़ों कर देंगे उन्ही की खंबड़ों कर दित्काब जिए dedi